Dear student, we have to discuss about the young children learning for the sustainable development through the tradition culture. हम कल्चर के ऊपर बात कर रहे थे और कल्चर के ऊपर बात करते हुए जो हमारा हमने देखा दो किस्म की चेंजेस अगर हम कल्चर में लेके आए, एक चेंज तो है हमारी आउटपुट मटेरियलिस्टिक अप्रोच, फिजिकल हमने सोच लिया। दूसरी है हमारी अंदाज, सोचने का अंदाज। अब इन दोनों पैराडाइम को अगर मिला लें तो हमारी जो यंग चिल्ड्रन है, हमारी जो यंग नेशन है, हमारे जो बच्चे हैं, उनके अंदर ये दोनों एस्पेक्ट, जिसको हम कह सकते हैं सोशो कल्चर सस्टेनेबिलिटी जो है ना हमारे पास आ जाएगी कि सोसाइटी पूरी की पूरी सोसाइटी ड्राइवन फैक्टर हो गया कल्चर से। और जब हमने उसको ये बात अवेयर करा दी, जिस तरह मैं एग्जांपल पहले भी दे चुका हूँ, दोबारा दूंगा, हमने सोसाइटी में अवेयरनेस करा दी कि जी वैक्सीनेशन अच्छी चीज़ है, वैक्सीनेशन ना कराना बुरी चीज़ है। हमने सोसाइटी में अवेयरनेस दे दी, बच्चे को स्कूल भेजना अच्छी बात है, बच्चे को स्कूल ना भेजना बुरी बात है। हमने सोसाइटी के अंदर अवेयरनेस दे दी कि पानी को बचाना अच्छी बात है, पानी ज़ाया करना बुरी बात है। हमने सोसाइटी के अंदर अवेयरनेस दे दी, हमने जंगलात लगाना अच्छी बात है, जंगलात काटना बुरी बात है। अब देखिए ये मुख्तलिफ आपको पता है एस डी जीज़ हैं, सत्रह एस डी जीज़ हैं, मैं उनमें से ये चार पांच की बात कर रहा हूँ। हमने सोसाइटी को पहले नंबर पे हमने सोसाइटी को बाई फोर्स ड्राइव किया। जब हमने बाई फोर्स ड्राइव किया तो वो एक कल्चरल पार्ट बन गया। जब वो एक कल्चर का हिस्सा बना तो वो उस सोच का हिस्सा बन गया। अब जब वो मेरी सोच का हिस्सा बन गया तो मैंने अपनी सोच ट्रांसफॉर्म की अपने यंग चिल्ड्रन के अंदर। जब मैंने उसको ट्रांसफॉर्म की तो वो अब मुकम्मल तौर पर उनकी नई सोच डेवलप हो गई है। यानी देखें जनरेशन वन और जनरेशन टू की अगर हम बात कर लें, मैं ड्राइवन हुआ था हालात की वजह से, कल्चर की वजह से, सोसाइटी की वजह से। मुझे मजबूर किया गया था पढ़ने पे, मुझे मजबूर किया गया था वैक्सीनेशन के ऊपर, मुझे मजबूर किया था किया गया था पानी को सेव करने के लिए। मैं फोर्सफुली मेरा बिहेवियर जो है, यानी जो मेरी आउटपुट है, जो मेरा बिहेवियर है, वो फोर्सफुली मुझे आउटपुट दिलवाई गई थी।
अब इसकी कंटिन्यूटी क्या है कि मेरी बिहेवियर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे फीलिंग्स के साथ चेंज होता गया कि फ्रॉम द फर्स्ट डे मैं जिस चीज़ को बुरा समझता था अब मैंने बुरा समझना बंद कर दिया। जब मैंने बुरा समझना बंद कर दिया तो इसका मतलब है कि मेरी सोच में चेंज आ गई। अब इसका मतलब ये हुआ कि अब ये सोच कल्चर का हिस्सा बन गई, क्योंकि देखें ना कल्चर के अंदर क्या है हमारे पास, हमारे वैल्यूज़ हैं, हमारे बिलीफ्स हैं, हमारी लैंग्वेजेस हैं। इसका मतलब है कि अब वो हमारे बिलीफ का हिस्सा हो गया। अगर मैं इसको एसडीजी के पैराडाइम में बात करता हूँ, इसका मतलब है कि बच्चे को तालीम दिलाना जो है अब मेरे बिलीफ का हिस्सा हो गया कि मैं अगर तालीम नहीं दिलाऊंगा तो मैं बच्चे के साथ भी ज़्यादती कर रहा हूँ, सोसाइटी के साथ भी ज़्यादती कर रहा हूँ, और मैं जो है ना एक यूँ समझ लें कि इस सोसाइटी का हिस्सा होते हुए मैं एक क्रिटिसिज्म का शिकार होने जा रहा हूँ। ये था फोर्स। इस फोर्स ने कुछ अरसे के अंदर क्या किया कि मेरी सोच को बदल दिया। अब मेरी सोच जब बदली तो अब ये मेरे बिलीफ का हिस्सा हो गया, यानी अब ये मेरा बिलीफ बन गया कि नहीं यार बच्चों को पढ़ाना है। अब मेरा ये बिलीफ है, मैंने अपना बिलीफ ट्रांसफॉर्म किया अपने यंग चिल्ड्रन के अंदर। मेरा बिलीफ जो था वो मॉडिफाइड था, मैं ट्रांसफॉर्म हुआ था। मैं सोचता था कि बच्चे को पढ़ाना ना पढ़ाना कोई इसमें फ़र्क नहीं है, वो ट्रांसफॉर्म था। उसके मुकाबले में मेरे नई जनरेशन जो आई, यंग चिल्ड्रन जो आए, उनके अंदर ट्रांसफॉर्म्ड, मॉडिफाइड ट्रांसफॉर्म हो गया है। इसके ऊपर एक रिपोर्ट भी है 1995 के अंदर जो है ना, World Commission Culture and Development की रिपोर्ट भी है, उसके अंदर भी ये जो है ना ये मेंशन किया गया है कि कल्चर जो है वो एक इंस्ट्रूमेंटल रोल प्ले करता है आपकी sustainable development. तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो कल्चरल रोल है, हमने फोर्स से बिलीफ की तरफ ले गए, बिलीफ से यंग चिल्ड्रन के अंदर वो बिलीफ आए, अब वो उनके लिए कोई, अब वो उसी के ऊपर नई जनरेशन जो है, जो हम ट्वेंटी थर्टी और ट्वेंटी फिफ्टी के टारगेट्स लेके जा रहे हैं, नई जनरेशन जो है वो इन बिलीफ्स को आगे लेके कैरी करेगी।